So hey guys, welcome to this YouTube channel. And इस वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे एक एक्सेल शीट से डेटा इंपोर्ट करके डेटाबेस में स्टोर कराते हैं। मतलब एक्सेल शीट में जैसे तुमने मान लो लिस्ट बना रखी है दो सौ स्टूडेंट्स की, जिसमें उनके roll numbers, name, email I D, contact number है। अब तुम दो सौ के दो सौ एक एक करके तो इंसर्ट कराओ ना डेटाबेस में। तो हम ऐसे एक ऐसा सिस्टम बनाएंगे जिसके थ्रू हम उस फाइल को अपलोड करेंगे और उसके अंदर जो भी डेटा वो सारा डेटाबेस में इंपोर्ट करा देंगे एक क्लिक पे। तो ये बहुत ईजी है और बहुत इंपॉर्टेंट होता है, है ना, खासकर अगर तुम किसी स्कूल के लिए कोई पोर्टल बना रहे हो तो। तो बेसिकली इसमें हम एक प्लगइन यूज़ करने वाले हैं जिसका नाम है सिंपल एक्सेल, जो कि जिसके बारे में मैं बताऊंगा आगे चल के। तो अभी हम पहले सबसे पहले एडिटर और अपना प्रोजेक्ट सेटअप कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं एस टी डॉक खोलूंगा जहाँ पे मैं अपना प्रोजेक्ट क्रिएट करूँगा। तो यहाँ पे मैं एक प्रोजेक्ट क्रिएट कर लेता हूँ नया, जिसको मैं नाम देता हूँ import Excel P H P. Okay, and मैं इसको कोड एडिटर में खोल लेता हूँ। एंड ओके, तो ये ओपन हो चुका है। ठीक है, मैं इसको ब्राउज़र में भी खोल लेता हूँ, local host slash Excel import P H P, import Excel P H P, sorry my bad, import Excel P H P. Okay, अब मैं यहाँ पे एक फाइल बना लेता हूँ index dot P H P. ठीक है, मैं यहाँ पे डिफ़ॉल्ट एच टी एम एल का टेम्पलेट बना लेता हूँ एंड सेव कर देता हूँ and then refresh it. Okay, तो हमें जो नेक्स्ट सबसे पहले जो चीज़ करनी है, हमें एक्सेल की सीट को अपलोड करने के लिए एक फॉर्म चाहिए। तो हम एक सबसे पहले यहाँ पे एक फॉर्म बनाते हैं। जगह बना रहा हूँ फॉर्म। ठीक है, इसमें हमें ज़्यादा कुछ नहीं, सिर्फ एक इनपुट टाइप चाहिए जो कि फाइल, उसका नेम देते हैं हम एक्सेल फाइल, और हम इसको एक्सेप्ट एट्रीब्यूट देते हैं dot C S V, C S V file सिर्फ इंपोर्ट कर पाए। ठीक है, ओके, और मैं इसको बटन देता हूँ सबमिट का, तो type submit, name import, value import, okay, and then save it. Refresh करते हैं तो यार हमारे पास यहाँ पे एक सिंपल सा फॉर्म आ चुका है। ठीक है, तो अब हम इसके कुछ फॉर्म के कुछ एट्रीब्यूट्स देंगे, जैसे कि मेथड जो कि होगा पोस्ट, और इंक्रिप्शन टाइप, क्योंकि हम एक फाइल को अपलोड कर रहे हैं तो यहाँ पे हमें मल्टी पार्ट फॉर्म डेटा देना पड़ेगा। ओके, एंड हम एक्शन भी देंगे इसे, जो कि रिडायरेक्ट करेगा इसे import dot P H P पे। तो हमने इतना बना लिया है, सिंपल है। मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ, ठीक है। तो अब बेसिकली हम यहाँ पे एक और फाइल बनाएंगे जिसको मैं नाम दूंगा add dot P H P, oh sorry import dot P H P. Okay, मैं यहाँ पे पी एच पी स्टार्ट कर लेता हूँ एंड पी एच पी and कर लेता हूँ। यहाँ पे if condition लगाता हूँ, if set मतलब डॉलर पोस्ट इंपोर्ट अगर सेट हो रखा है तो यहाँ पे चीज़ें दिखेंगी, ठीक है। Okay, it's working fine. अब देखो index dot P H P पे मैं यहाँ पे फॉर्म एक सिलेक्ट कर लेता हूँ। पहले तो मेरे को एक एक्सेल सीट बनानी पड़ेगी, उससे पहले हमें एक लाइब्रेरी चाहिए जो कि तुम यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। इसका लिंक तुम्हें डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तुम्हें सिंपली यहाँ पे आना है, जिप पे क्लिक करना है एंड डाउनलोड करोगे तो ये डाउनलोड नहीं होगा, तुम्हें नहीं दिखेगा डाउनलोड। तो तुम्हें क्या करना है, यहाँ पे राइट क्लिक करना है, सेव लिंक एज पे करना है एंड सेव लिंक एज पे करने के बाद तुमसे जहाँ चाहो वहाँ सेव कर सकते हो। मैं इसे डेस्कटॉप पे सेव कर लेता हूँ एंड यहाँ पे तुम देखोगे ये बोल रहा है कि ये सिक्योर नहीं है, तो तुम इसे इग्नोर करते हुए कीप करना है एंड then ये तुम्हारे डेस्कटॉप पे डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। डाउनलोड होने के बाद तुम्हें इसको एक्सट्रैक्ट करना है। मैं यहाँ पे इसको एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ एंड एक्सट्रैक्ट करने के बाद तुम्हें इसको ओपन करना है, इसको भी ओपन करना है। तो तुम्हें ये पूरे की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इन केस अगर तुम लारावेल या कोई फ्रेमवर्क यूज़ कर रहे हो तो हम सिंपल core php पे काम करें, इसलिए हमें सिर्फ इसके अंदर का ये जो सिंपल एक्सेल का फोल्डर है इसको कॉपी करना है एंड then हमें यहाँ पे इसको पेस्ट कर देना है। ओके, तो अगला काम जो है, हम इसी पेज के जो हमने अभी यहाँ पे डाउनलोड किया, यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन लिखे हुए हैं, हमें उसको फॉलो करना है। तो हम नीचे आते हैं नीचे आते हैं तो मैं सब कुछ इग्नोर करते हुए नीचे आना है। ये जो लाइन ऑफ कोड लिखा है इस पूरे को कॉपी करना है लाइक ऐसे एंड अपने import dot P H P में पेस्ट कर देना है, ठीक है। जाहिर सी बात है आ, ये जो चीज़ है हमें नहीं चाहिए यहाँ पे एंड ये जो चीज़ है वो नहीं चाहिए, ठीक है। एंड ये जो यूज़ ये है इसको हमें टॉप पे लिखना है। तुम्हें अगर नहीं पता कि नेम स्पेस कैसे वर्क करते हैं तो तुम गूगल कर लो, उसके लिए कभी और वीडियो बनाएंगे, फिलहाल तुम इतना ही समझो, ठीक है। अब ये रिक्वायर वंस है तो क्योंकि हमने अंदर की फाइल कॉपी किया और हमारे पास ये है तो हम इसको हटा देंगे, simple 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 simple, ठीक है। तो ये फाइल इसको यहाँ मिलेगी सिंपल एक्सेल के अंदर, simple Excel dot P H P, ठीक है। तो हमने यहाँ पे लिंक कर लिया है, ठीक है। मैं इस कमेंट को रहने देता हूँ। अब तुम देखो तो यहाँ पे बेसिकली क्या हो रहा है, यहाँ पे ये एक फाइल को आ, एक क्लास को यहाँ पे इंक्लूड कर रहे हैं। अब उसका हम एक नया इंस्टेंस बना रहे हैं और साथ में एक कंस्ट्रक्टर को कॉल कर रहे हैं जहाँ पे हम एक्स एम एल की वैल्यू पास करते हैं। यहाँ पे मैं एक्स एम एल हटा के सी एस वी लिख दूंगा, ठीक है, अब ये लोड फाइल है, तो मैं यहाँ पे सिंपली क्या करता हूँ, अभी क्योंकि हमें यहाँ पे कोई हमने एक्सेल फाइल रखी नहीं है तो ये सारा तो बेकार है ना, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले हमें फॉर्म को अपलोड करना पड़ेगा। तो मैं क्या करता हूँ, मैं इस पूरे को हटाता हूँ यहाँ से पहले। ओके ओके ज़्यादा मच क्लीनर। ओके, तो अब देखो सबसे पहला काम हमें क्या करना, हम यहाँ पे एक एक्सेल शीट बनाते हैं, एक्सेल। ओके, तो एक्सेल शीट में हम कुछ डेटा बनाएंगे जो कि हम इंसर्ट कराएंगे बाद में। I mean you know that. Okay, new blank workbook. Okay, तो यहाँ पे हम कुछ बनाएंगे जैसे कि roll number, name, email, mobile. ठीक है, तो हम यहाँ पे सिर्फ चार कॉलम रखते हैं। मैं यहाँ पे रैंडमली कुछ भी टाइप कर देता हूँ और ज़्यादा बड़ा हो गया। ओके, तो दस डेटा रखता हूँ, मैं नेम ले लेता हूँ। ओके, मोहित, अंकित, शुभम, विशाल, तरुण, पीयूष, पंकज आ, और अभी शंकर, कृष्णा। ठीक है, एंड मैं अब ईमेल आईडी लिख देता हूँ, Mohit at the rate Gmail dot com. तो तुम देखोगे अब मैंने एक ट्रिक यूज़ की है, यहाँ पे सभी में ऐड हो गया। ठीक है, मैं नंबर ऐड कर देता हूँ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। तुम आराम से एंट्री कर सकते हो, मतलब तुम्हारे ऊपर है, ठीक है, पर मैं टाइम बचाने के लिए कर रहा हूँ। ठीक है, तो हमने यहाँ पे एक लिस्ट बना दी है। ठीक है, मैं इसको सेव करता हूँ और जब तुम इसको सेव करोगे, सेव एज, ओके डेस्कटॉप, यहाँ पे ये देख रहे हो सेव एज टाइप का ऑप्शन आ रहा है, तो तुम यहाँ पे सिंपली क्लिक करना, देखोगे तो यहाँ पे सबसे ऊपर से जाना नीचे की तरफ, तो यहाँ पे कॉमा डेलिमिटेड सी एस वी मिलेगा, एंड डेस्कटॉप पे सेव कर दो, यस। अब देखो अब हमें इस फाइल को अपलोड करवानी है, सबसे पहला काम। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे आऊँगा, ठीक है, मैं इसको चूज फाइल करूँगा एंड then मैं इस फाइल को सिलेक्ट करूँगा एंड इंपोर्ट करूँगा। अब इंपोर्ट मैंने किया तो ये यहाँ पे आके अटक गया, जाहिर सी बात है क्योंकि हमने फॉर्म पे एक्शन पे यही यू आर एल दिया है। ओके, तब हमें यहाँ पे काम करना है। मैं इन सबको कमेंट करता हूँ फिलहाल के लिए। ओके ठीक है, और यहाँ पे सबसे पहली चीज़ जो मैं करता हूँ, मैं यहाँ पे if condition चलाता हूँ, ठीक है, जिसपे मैं एक फंक्शन कॉल करता हूँ मूव अपलोडेड फाइल। अगर तुम्हें नहीं पता ये फंक्शन क्या है तो मेरी बाकी वीडियो जाके देखो, मिल जाएगी उनमें। मूव अपलोडेड फाइल, तो यहाँ पे हमें दो पैरामीटर्स देने होते हैं, पहला जो हम फाइल अपलोड करना चाहते हैं उसका टेम्परेरी नेम, और दूसरा पैथ जहाँ पे हम उसे अपलोड करना चाहते हैं। तो सबसे पहले मैं फाइल्स एक्सेल फाइल, ये ना नेम नेम क्या दिया मैंने, एक्सेल फाइल, ठीक है परफेक्ट। एक्सेल फाइल का जो टेम्परेरी नेम है ये, और दूसरा मैं उसको कहाँ सेव करना चाहता हूँ, तो मैं उसको करंट फोल्डर में सेव करना चाहता हूँ। तो फाइल्स का जो एक्सेल फाइल का जो नेम है, ओके। अब मैंने इसको इफ के अंदर इसलिए रखा है कि मेरे कहने का ये मतलब है कि अगर ये चीज़ चले तो हम्म my bad, ठीक है। तो मैंने इस मूव अपलोडेड फाइल को इसके अंदर इसलिए रखा है क्योंकि अगर ये अपलोड हो जाएगा, ये एक फंक्शन को कॉल करेगा जिसके थ्रू वो फाइल अपलोड हो जाएगी, और अपलोड हो जाएगी तो हम नीचे आएंगे, ठीक है। तो ओके, तो अब हम क्या करेंगे, जो नीचे का माल पानी है हम इसको कॉपी करेंगे यहाँ से एंड हम यहाँ पे पेस्ट करेंगे। एक्चुअली कट करते ज़्यादा बढ़िया रहता, पहले तो अनकमेंट करें, कट करो एंड then यहाँ पेस्ट कर दो, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, सबसे पहले हम उस फाइल को अपलोड करवा रहे हैं, और अगर ये फंक्शन हमें ट्रू या फॉल्स रिटर्न करेगा, अगर फाइल अपलोड हो जाएगी तो ट्रू रिटर्न करेगा, नहीं तो फॉल्स रिटर्न करेगा। तो अगर फाइल अपलोड हो जाएगी तो मैं क्या चाहता हूँ, अपलोड होने के बाद क्या हो कि ये नया इंस्टेंस क्रिएट हो सिंपल एक्सेल क्लास का सी एस वी के फाइल लोड करने के लिए, फिर वहाँ पे फाइल लोड हो, और फाइल कौन सी फाइल लोड होगी, करंट फोल्डर में फाइल्स। तुम इनको वेरिएबल के अंदर भी स्टोर करा सकते हो जिससे कि तुम्हें बार बार टाइप करने की जरूरत ना पड़े, पर मैं समझाने के पर्पज से बना रहा हूँ तो it's okay, मैं तुम्हें बस कॉन्सेप्ट समझा रहा हूँ, ठीक है। तो लोड फाइल, अब बेसिकली लोड फाइल फंक्शन क्या करेगा, ये यहाँ पे इस फाइल को देखेगा जो भी ये फाइल नाम से सेव हुई होगी, मतलब ये जो फाइल का नेम है ये सेम डायरेक्टरी पे उसी फाइल के नेम से सेव हुआ होगा, तो ये सर्च करेगा कि ये फाइल है, है का नहीं है हुई, तो लोड कर देगा। लोड करने के बाद हमें उसकी डिटेल्स यहाँ पे दिखेंगी, ठीक है। तो हम इसे चेक कर लेते हैं कि ये वर्क कर रहा है कि नहीं। मैं यहाँ पे रिफ्रेश मारता हूँ तो परफेक्टली तुम देख सकते हो कि यहाँ पे हमें डिटेल देख रहा है, दिख रहा है। अब ये दिख इसलिए रहा है क्योंकि तुम यहाँ पे आप देखोगे book one dot C S V हो चुका है। तो ये क्यों हुआ है, क्योंकि हमने यहाँ पे मूव अपलोड फंक्शन यूज किया। तो हमने पहले फाइल को अपलोड किया सर्वर पे, और सर्वर से फिर हम इसको यहाँ पे लोड कर रहे हैं। जैसे देख सकते हो तुम एक्सेल पार्सर लोड फाइल, और यहाँ पे हमने लोड किया। मैं अगेन बोल रहा हूँ इस नेम को तुम एक वेरिएबल के अंदर स्टोर करा के भी यूज कर सकते हो जिससे तुम्हारा टाइम बचेगा, पर ठीक है मैं ऐसा कर रहा हूँ, ठीक है। तो अब यहाँ पे तुम देखोगे कि यहाँ पे get field, get row, get column, तो ये सब क्या है तो मैं तुम्हें बताता हूँ। गेट फू मतलब गेट फील्ड। अब ये तुम्हें क्या कर रहा है, हर रो का एक एरे रिटर्न कर रहा है। जैसे कि देखोगे ये एक एरे है जीरो, इसमें चार चीजें हैं, दूसरा एरे है, तो ये रो रिटर्न कर रहा है, पहला रो, दूसरा रो, तीसरा रो, चौथा रो, ठीक है, पांचवा रो, छठा रो, सातवां रो, ऐसे एरे के फॉर्म में, ठीक है। और अगर मैं इसको फू की जगह बार करूं तो तुम देखोगे यहाँ पे गेट रो फंक्शन है। मैं इसको रिफ्रेश करूंगा, कंटिन्यू करूंगा, तो तुम देखोगे इसने रो नंबर थर्ड यानी थर्ड रो को सिर्फ यहाँ पे प्रिंट करवाया, क्योंकि यहाँ पे मैंने गेट रो फंक्शन को कॉल किया bar. And then B A Z जो है मैं इसको प्रिंट करवा के दिखाता हूँ। इससे तुम किसी भी कॉलम को एक्सेस कर सकते हो। मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ, कंटिन्यू करता हूँ, तो तुम देखोगे फोर्थ कॉलम यानी मोबाइल वाला यहाँ पे प्रिंट हो रहा है, ठीक है। तो तुम ऐसे इस पूरे को मैनिपुलेट कर सकते हो। ऐसे गेट सेल को करोगे तो तुम एक स्पेसिफिक सेल को भी एक्सेस कर सकते हो, ठीक है। तो या तुम समझ गए होगे। तो इन तीनों चीज़ों की हमें ज़रूरत नहीं है, तो मैं तीनों को हटा देता हूँ, ठीक है। एंड then हमें क्योंकि यहाँ पे इसको प्रिंट कराना है, मैं यहाँ पे इसको रिफ्रेश करवाता हूँ एंड then continue करता हूँ। Okay, undefined variable baz, oh sorry my bad, यहाँ पे एफ ओ ओ आएगा and then refresh it and then continue, यहाँ पे डेटा आ रहा है, ठीक है, परफेक्ट। तो अब हमें क्या करना है, हमें अब यहाँ पे डेटाबेस का कनेक्शन बनाना है। तो मैं यहाँ पे एक डेटाबेस का कनेक्शन बनाता हूँ। सबसे पहले MySQL connect, ठीक है। यहाँ पे हमें चार पैरामीटर पास करना है। सबसे पहला लोकल होस्ट, दूसरा रूट, तीसरा पासवर्ड, चौथा डेटाबेस का नेम जो कि होगा import Excel P H P, okay. And मैं यहाँ पे क्वेरी बनाता हूँ। क्वेरी बनाने से पहले मैंने डेटाबेस नहीं बनाया, भूल गया था, I forget it. तो मैं सबसे पहले डेटाबेस बनाऊंगा जहाँ पे मैं अपना डेटा स्टोर कराऊंगा। तो मैं local host slash P H P my admin पे जाता हूँ अपना डेटाबेस क्रिएट करने के लिए, ठीक है। वहाँ पे हमें इन इसके हिसाब से कॉलम्स बनाने हैं, मतलब roll number, name, email, mobile. ये नाम ज़रूरी नहीं है, तुम नाम अपना कुछ भी रख सकते हो, हमें बस सीरीज वाइज रखना है जो भी हम यहाँ पे डेटा पास करेंगे क्वेरी में। तो मैं अपने न्यू पे जाता हूँ एंड डेटाबेस का नेम मैंने यहाँ पे लिखा था, तो मैं इसको यहीं से copy कर लेता हूँ and यहाँ पे आके पेस्ट करता हूँ एंड then create पे Click करता हूँ।
The trader left the corral with his horse.
अब यहाँ पे हमारे पास बेसिकली क्या है, तो मैं यहाँ पे स्टूडेंट्स नाम का एक कॉलम बना देता हूँ, ठीक है। एंड then इसके अंदर मैं अपने details import करूँगा।
They the search these are dollars
तो यहाँ पे मैं सबसे पहला कॉलम दूंगा I D and then roll number, जिसको मैं सिर्फ रोल नंबर लिखता हूँ, and then name and then
dollars come to the table.
mobile, okay.
They are number of.
एक और चीज़ है मेरे ख्याल से email I D, sorry my bad. तो मैं इन सबको वार कैरेक्टर रखता हूँ। रोल नंबर I guess दस बहुत है, var character two hundred, mobile okay var character twenty बहुत है, email I D var character two hundred, okay. And then मैं इसको इंक्रीमेंट कर देता हूँ, परफेक्ट, एंड then save करता हूँ। तो हमारे पास यहाँ स्टूडेंट्स नाम के टेबल में roll number, name, mobile, email है। तो हम इसके अंदर डेटाबेस डेटा स्टोर करवाएंगे। Okay perfect. तो मैं यहाँ पे क्वेरी बनाता हूँ, क्वेरी इंसर्ट यार insert into students students insert into students, ठीक है ठीक है, students roll number, name, mobile, email. तो हमने यहाँ पे क्वेरी बना दी है, ठीक है। अब हमें वैल्यूज इसके अंदर जो इंसर्ट करनी है वो हम गेट कैसे करेंगे सबसे पहले तो, क्योंकि ये सारा फू के अंदर है है ना, फू एक एरे है। तो बेसिकली हम इसको लूप में चलाएंगे, एक वाइल लूप में चलाएंगे। मैं सबसे पहले यहाँ पे काउंट करता हूँ, काउंट की वैल्यू मैं वन रखूंगा। अब वन इसलिए रख रहा हूँ क्योंकि तुम देखोगे तो सबसे पहला रो जो है ये नेम्स का है, ठीक है, जो कि जीरो इंडेक्स पे आएगा, जैसी बात है, तो इसलिए मैं इसको वन रखूंगा। मैं हम वन से रीड करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। मैं यहाँ पे वाइल लूप बनाता हूँ एंड इसमें मैं काउंट करता हूँ इसको फू को, जब तक फू की वैल्यू ग्रेटर देन है काउंट से तब तक ये लूप चले, ठीक है, एंड काउंट प्लस प्लस। अब हम इस क्वेरी वाली चीज़ को यहाँ से कट करते हैं, यहाँ पेस्ट करते हैं। मैं डेटाबेस के कनेक्शन को बाहर कर देता हूँ क्योंकि बार बार क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं है। और हम यहाँ पे रोल नंबर, ईमेल, अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसके आगे का हिस्सा लिखेंगे। मैं आगे भी लिख सकता हूँ पर मैं कॉन्केनेट कर रहा हूँ, ठीक है, ताकि क्लियरली दिखे तुम्हें। वैल्यूज़, अब इसके अंदर हमें वैल्यूज़ पास करनी है, तो ठीक है, तो मैं यहाँ पे सिंप्लिसिटी के लिए करता हूँ, यहाँ पे रोल, ठीक है, जिसमें होगा फू डॉलर काउंट जीरो। ऐसी में चार चीज़ें चाहिए जो कि है नेम, ईमेल, मोबाइल। सिंपल, हमें बस इंडेक्स चेंज करना है, टू थ्री। अब ये तुम समझ पा रहे हो हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि ये रो रिटर्न कर रहा है तो ये इंडेक्सेस हैं, ये एरे होगा, one first array, second array, third array, fourth array, जो कि हम काउंट के मेथड से कंट्रोल करेंगे कि ये चेंज होता रहेगा, वन फिर टू फिर थ्री। और ये जो आगे के इंडेक्सेस हैं ये रो है, index one, index two, index three, index four. तो ऐसे हमने एक्सेस किया यहाँ पे, ठीक है। तो या तो यहाँ पे अब हम सिंपली इसको पास कर देंगे, रोल, नेम, मोबाइल, ईमेल, ठीक है। एंड then मैं इसको रन कराता हूँ, if my S Q L I query dollar D B and dollar query, if if को रहने देते हैं एक्चुअली, हम इसको बाहर ही रखते हैं क्योंकि हमें अभी यहाँ पे कंडीशन नहीं कराना है, हमें बस ये रन कराना है, इंसर्ट कराना है ना, ये लूप है, that's why, ठीक है। तो मैं अब इसको एक बार रिफ्रेश करके देखता हूँ कि डेटाबेस में डेटा जा रहा है कि नहीं। ओके, तो मैंने रिफ्रेश कर लिया, मैं डेटाबेस आके चेक कर लेता हूँ, तो परफेक्ट। तुम यहाँ पे देखोगे कि यहाँ पे हमारा दस के दस रिकॉर्ड्स इंपोर्ट हो चुके हैं सक्सेसफुली हमारे एक्सेल शीट से, ठीक है, परफेक्टली। तो मैं इसको क्या करता हूँ, नीचे रिडायरेक्ट करवा लेता हूँ and इसके अंदर window dot location dot H R E F index dot P H P, simple, ठीक है, ओके, ठीक है। तो अब मैं इसको यहाँ पे नीचे प्रिंट भी करवा लेता हूँ डेटा को, ठीक है। मैं सिंपली यहाँ पे एक टेबल बना देता हूँ एंड इसके अंदर मैं एक टी आर बनाता हूँ एंड मैं इसके अंदर टी एच बना देता हूँ, roll number, name, email, mobile, and then मैं यहाँ पे अब एक डी बी कनेक्शन बनाता हूँ वापस से। मैं इसी लाइन को कॉपी कर लेता हूँ। हम तुम सेपरेट फाइल बना सकते हो, तुम समझ सकते हो मैं चीज़ें जल्दी करने की वजह से ऐसा कर रहा हूँ अनऑर्गेनाइज तरीके से, ताकि तुम्हें कॉन्सेप्ट समझ में आए। तो यहाँ पे D B MySQL connect यहाँ पे हमने यूज़ कर लिया इसे। Then हम यहाँ पे क्वेरी क्रिएट करेंगे जो कि सिंपल है, select all from students and then हम इसको रन करवाएंगे जो कि होगा रो MySQL query. इसके अंदर हम D B पास करेंगे, then हम क्वेरी पास करेंगे एंड या परफेक्ट, ठीक है। अब हम तो यहाँ पे हम इस क्वेरी को रन कराएंगे। हम यहाँ पे वाइल लूप बनाएंगे जिसके अंदर हम डेटा गेट करेंगे simply and MySQL fetch array. अब तक ये तो चीज़ समझ में आ गई होगी कि कैसे वर्क करती है, तो मैं बार बार एक ही चीज़ एक्सप्लेन नहीं करने वाला। एंड मैं यहाँ पे तो हम तो हमने यहाँ पे एक लूप क्रिएट कर लिया जिसके अंदर अब हम इस लूप को चलाएंगे। तो हमें बेसिकली टी हमने यहाँ पे एक टेबल रो बनाया, अब इसके अंदर हम टेबल का डेटा पास करेंगे। तो क्योंकि सारी चीज़ें रिटर्न में आ रही होंगी डेटा में, तो मैं यहाँ पे एक्सेस कर लूँगा simply roll number, oh my bad, मैं यहाँ पे शॉर्ट हैंड यूज़ करूँगा पीएचपी का इको का, डॉलर डेटा, एंड इसके अंदर मैं पास करूँगा रोल नंबर, roll number and then यहाँ पे name and then email and then mobile.
दिया।
Okay, तो तुम यहाँ दोगे, यहाँ पे तुम्हें चीज़ें दिख रही हैं, ठीक है। मैं यहाँ पे आऊँगा, अब मैं इन सभी चीज़ों को डिलीट करता हूँ तुम्हें दिखाने के लिए कि ये वर्क कर रहा है कि नहीं, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे
माने ढाला से लेके आया था इसको, तो जाने नहीं दे रहे थे मेरे को माने डाले। मिठाई लेने।
डिलीट कर दिया मैंने सारा, ठीक है। मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो तुम देखोगे अभी नीचे किसी भी तरह का डेटा नहीं है क्योंकि हमने डेटाबेस से सारा डेटा डिलीट कर दिया, ठीक है। अब मैं यहाँ पे चूज फाइल पे क्लिक करता हूँ एंड then इसको इंपोर्ट करता हूँ। तो तुम देखोगे यहाँ पे एक्सेल शीट में जो भी डेटा था यहाँ पे शो हो रहा है। अगर तुम इसको दोबारा मान लो सिलेक्ट करते हो अपलोड करने के लिए एंड then import पर क्लिक करते हो तो बूम, वापस से डेटा इंपोर्ट हो चुका है। तो हमने यहाँ पे परफेक्टली एक एप्लीकेशन बना लिया जिसके थ्रू हम एक्सेल के एक्सेल की सीट से डेटा लेके डेटाबेस में इंसर्ट करा सकते हैं चुटकियों में। ये बहुत ही सिंपल था, मैंने जो सबसे सिंपल तरीका हो सकता है उस तरीके से समझाया तुम्हें। तो I hope तुम्हें समझ में आया होगा। अगर समझ में नहीं आया तो तुम नीचे कमेंट में कुछ भी पूछ सकते हो एंड uh, जाओ इसे ट्राई करो। इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तुम्हें कंप्लीट प्रोजेक्ट का। तो yeah so see you in next video, तब तक के लिए कीप कोडिंग, बाय बाय।